Hello student, myself Kiran Sharma from Happy Cambridge School. बेटा आज की इंग्लिश की एक्टिविटी में हम करेंगे Noun. न, सबसे पहले हमें Noun के बारे में पता होना चाहिए कि Noun होता क्या है। Everything around us has a name. हमारे चारों ओर जो भी कुछ है उनका कोई ना कोई नेम होता है। जैसे animals, people, places, things have names that we call noun. इन सभी चीज़ों को हम किसी ना किसी नेम से बुलाते हैं और वो है हमारे Noun. या इसको हम सिंपल लैंग्वेज में हम ये कह देंगे, जितनी भी हमारे चारों ओर वस्तुएँ हैं, पर्सन है, प्लेसेस हैं, थिंग्स हैं, वो सब हमारे Noun हैं। ठीक है, इसमें हम क्या करेंगे, हमें कुछ सेंटेंसेस दिए हुए हैं। यहाँ हमें एट सेंटेंसेस दिए हुए हैं बेटा। इनमें हमें लास्ट में लिखा हुआ है थ्री नाउन्स। इसका मतलब क्या है कि इस सेंटेंस के में हमारे पास तीन Noun है। First, a monkey is sitting on a branch of a the tree. A monkey एक एनिमल होगा। हमने सिर्फ ये ध्यान में रखना है, जो भी कोई पीपल, कोई पर्सन आ जाएगा, एनिमल्स आ जाएगा, प्लेसेस आ जाएगा, थिंग्स, कोई वस्तु आ जाएगी, उसको हमें अंडरलाइन करना है। सिर्फ इन, इन्हीं चीज़ों को याद रखना है। अब मोंकी क्या है, एनिमल्स आ गया, इसको हम क्या करेंगे, अंडरलाइन कर देंगे। तीन Noun पिक करने हैं बेटा हमें इसमें से। उसके बाद ब्रांच, ब्रांच टहनी हो गया, ठीक है, और ये ट्री, ये हमारे हो गए Noun. उसके बाद second sentence, there is a bridge over the stream. Stream होता है नदी। ब्रिज को अंडरलाइन करेंगे और स्ट्रीम को। ये हमारे दो Noun हो गए इसमें। Third, the pen is in his pocket. इसमें हमें टू नाउन्स पिक करने हैं, जिसमें पेन हो गया और हमारा हो गया पॉकेट। उसके बाद फोर्थ में आ जाएंगे, a teacher is teaching the class in school. इसमें हमें तीन Noun पिक करने हैं। टीचर पर्सन हो गया, एक हमारा हो गया क्लास और एक हो गया हमारा स्कूल।
उसके बाद फिफ्थ पर आ जाएँगे हम। The pilot is in the jet. Pilot भी पर्सन है, ये हो गया हमारा Noun, और जेट एक एरोप्लेन का नेम है, ये हमारे हो गए टू नाउन्स। उसके बाद हो गया हमारा सिक्स पे आ जाएँगे, the boy saw the wolf. Boy हो गया हमारा Noun और वुल्फ, हमें टू नाउन्स पिक करने थे। ये पर्सन हो गया और ये एनिमल हो गया। उसके बाद आ गया हमारा seven, the wolf is near the sheep. Wolf भी एनिमल हो गया और शिप भी, ये भी हमारे हो गए two nouns. Eight, the farmer is in his farm. ये हमारा हो गया पर्सन हो गया और फार्म हो गया बेटा प्लेस हो गया, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं खेत। ये मैंने आपको सारी करके दिखा दिया है। अब मैं आपके लिए एक एक्सरसाइज दे रही हूँ करने के लिए, ये आपको करनी है अपनी नोटबुक में, ये करनी है। इसमें आपने क्या करना है, यहाँ लिखा नहीं हुआ है पीछे भाई ये इतने Noun है, ये है, आपने इसमें से Noun को अंडरलाइन करना है। ऊपर लिखा हुआ है underline the noun in the sentence below, यानी कि ये बिलो में नीचे जो दिए हुए हैं इन सेंटेंस के अंदर Noun को अंडरलाइन करो। अंडरलाइन करने के बाद आपको वो यहाँ पर लिखना है Noun. इसमें एक मैं बता रही हूँ, जैसे कैट, कैट है, हमने क्या करना है यहाँ पर कैट को लिख देना, सी ए टी कैट, ठीक है। और उसके अंदर हमने क्या कर देना है, कलर कर देना बेटा, ठीक है, उसके अंदर कलर कर देना। आपने इस पूरी एक्सरसाइज को एट सेंटेंस दिए हुए हैं और एट ही हमारे लीफ बने हुए हैं, इनमें से हमें कर कर इसके अंदर लिखने हैं Noun और उनको कलर कर देना है। Thanks.